मांग में तेजी की उमीद के चलते हैं दो हजार बाइस में गवार गम के एक्सपोर्ट में पांच फीज़ी बड़ोतरी की उमीद है हाला कि खराम आवसम उत्पादन पर असर डाल सकता है लेकिन उत्पादन घटा तो गवार गम की कीम्तों में तेजी आएगी गवार गम की मांग, food and beverages, oil and gas, कॉस्मेटिक, फार्मा, टेक्स्टाइल और पेपर सहीत अन्य चीजों के लिए बढ़ सकती है वही जानकारों के अनुसार गवार के fundamentals मजबूत ही है उत्पादन कम बताया जा रहा है और मंडियों में जो माल आ रहा है वो दागी बताया जा रहा है और उसका उठाफ कम ही देखने को मिल रहा है अच्छे माल की मांग जादा देखने को मिल रही है जिसका माल मंडियों में ना के मराबर है वही बात करें अगर वायदा बजार उकी तो NCDEX पर गवार गम की कीमतों में अच्छी तेजी के बाद मुनाफ़ा वसूली देखने को मिल रही है गवार गम में अभी ये मुनाफ़ा वसूली कुछ दिनों तक और जानी रह सकती है जो कीमतों को नीचे में 10,200 से 10,300 तक लेकर जा सकती है बजार के जानकार मोतिलाल आस्वाल के वाइस प्रेसिडेंट अमित सर्जीजा के मुताविक अभी गवार गम पर मुनाफ़ा वसूली कुछ दिन और हावी रह सकती है कीमते नीचे में अभी 10,200 तक जा सकती है उनके अनुसार गवार गम में 9,700 का स्टॉक लोस रहेगा और छोटी अवदी में 11,400 तक के लक्ष हासिल किये जा सकते है वहीं लंभी अभी में गवार गम 11,900 से 12,000 तक के स्टर दिखा सकता है वीर विपोर्ट, मार्केट टाइम्स, टीवी बश्या सकता है